काले लीवर की सेटिंग। पीला लीवर नीचे रखें। काले लीवर को नीचे से ऊपर की ओर ले जाएँ। जैसे ही काला लीवर स्लॉट नंबर तीन, चार के बीच में आए, लिफ्ट ऊपर उठनी शुरू हो जानी चाहिए। यदि ऐसा नहीं होता तो डबल स्लॉट ब्रैकेट में लगे टर्निंग रॉड या स्टड को इस प्रकार ढीला या टाइट करें कि स्लॉट नंबर तीन, चार पर लिफ्ट उठना शुरू कर दे। जैसे ही लिफ्ट ऊपर उठनी शुरू हो जाए, काले लीवर को तुरंत स्लॉट नंबर चार, पाँच पर खिसका दें, क्योंकि स्लॉट नंबर तीन, चार पर लिफ्ट जोन है। वहाँ काले लीवर को अधिक समय तक नहीं रखा जा सकता, क्योंकि पंप ओवरलोड होकर खराब हो सकता है। स्लॉट नंबर चार, पाँच न्यूट्रल जोन है, यहाँ लिफ्ट होल्ड हो जाती है। यही काले लीवर की सेटिंग होती है। ड्राफ्ट लीवर की सेटिंग करते समय ड्रॉ बार पर 50 से 100 किलोग्राम भार रखना आवश्यक है। अब मिक्स मोड हाइड्रोलिक्स की शील्ड असेंबली में सेक्टर प्लेट के स्लॉट में एक स्टॉपर लगा दिया गया है, जिससे काला लीवर लिफ्ट जोन में नहीं पहुँचता है और पंप ओवरलोड होने या खराब होने की स्थिति से बचाया जा सकता है। परंतु काले लीवर की सेटिंग दोबारा करने के लिए हमें यह स्टॉपर हटाना पड़ता है। मिक्स मोड, जिसकी सेक्टर प्लेट में स्टॉपर नहीं है, उसमें काले लीवर को कभी भी बिल्कुल ऊपर ना रखें, वरना पंप ओवरलोड हो सकता है या खराब हो सकता है।